Hello friends, welcome to Wit Above Par once again today. जैसे जैसे बैंकिंग सेक्टर्स के जो लेजेंडरी बैंक हैं उनके रिजल्ट्स की डेट पास आ रही है, उनके अंदर मोमेंटम पीक आउट होता हुआ दिखाई दे रहा है। आप ये देखिए, आज भी AXIS BANK के अंदर सवा दो परसेंट की तेजी रही है। बहुत शानदार मोमेंटम जिसके अंदर इसने आज एक इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस को क्रॉस कर दिया। अब इस वीडियो में मैं जो पॉइंट बता रहा हूं वो पिछली वीडियो से रिलेट करके बता रहा हूं। नाइन्थ ऑफ जुलाई को मैंने AXIS BANK के ऊपर वीडियो डाली थी, आपको टारगेट्स दिए थे एंड उन टारगेट्स को आज इसने अचीव किया है and now we are proceeding ahead अगले टारगेट्स की तरफ। हालांकि उस वीडियो में भी मैंने वो टारगेट्स बताए थे, लेकिन फिर भी मैं आपको बताता हूं क्या वहां पर एक्सप्लेनेशन थी और किस तरीके से इस स्टॉक ने रिएक्ट किया है। और सबसे बड़ी बात है कि आपको इंपॉर्टेंस पता चलेगी ओबीवी की, ऑन बैलेंस वॉल्यूम की, जो मैंने आ, तीन हफ्ते पहले सैटरडे संडे वाली वीडियो में अपने ट्रेड लर्निंग की प्लेलिस्ट में डाली है। जिन लोगों ने वो नहीं देखी आज भी जाकर वो वीडियो देख सकते हैं। एक बहुत इंपॉर्टेंट टूल है ऑन बैलेंस वॉल्यूम, अगर उसको आप सीख जाते हैं तो एडवांस BREAKOUT या ब्रेकडाउन की पोजीशंस पता लगा सकते हैं। तो नाइन्थ जुलाई वाली जो AXIS BANK की वीडियो है वहां पर मैंने ऑन बैलेंस वॉल्यूम के हिसाब से आपको बताया था कि इस स्टॉक में एक एडवांस BREAKOUT आ गया है। फाइन, चलिए आज पंद्रह रुपए ऊपर रहा है ये स्टॉक, सात सौ से ऊपर के इसके फिफ्टी टू, सॉरी आज के डे हाई लेवल्स हैं। अब थोड़ा सा पहले ये जानते हैं क्या सिचुएशन है, स्टैट्स क्या है। पच्चीस अक्टूबर दो हज़ार इक्कीस, एट हंड्रेड सिक्सटी सेवन के ऑल टाइम हाई है इस स्टॉक के। Six hundred and eighteen rupees fifty two week low है अभी तेईस जून दो हज़ार बाईस के, जब मार्केट्स काफी ज्यादा नीचे की तरफ आए थे एंड फिफ्टीन थाउजेंड टू हंड्रेड के आसपास सपोर्ट लिया था निफ्टी ने। फोर्टी फोर परसेंट की स्ट्रॉन्ग डिलीवरी परसेंटेज उठ रही है। क्लियरली पता चल रहा है कि जैसे जैसे रिजल्ट्स की डेट नजदीक आ रही है आपको एक अच्छा खासा एंटिसिपेशन देखने को मिल रहा है। इस वीक के अंदर आप देखिए बहुत इंपॉर्टेंट रिजल्ट्स आएंगे। रिलायंस का रिजल्ट है, ICICI BANK का रिजल्ट है, then उसके बाद में इन्फोसिस का रिजल्ट है, और इस AXIS BANK की बात करें तो पच्चीस जुलाई को इसके भी रिजल्ट्स हैं। तो इस महीने के एंड तक होते होते सारे प्रोमिनेंट बैंक्स के और मेजर जो कंपनीज हैं जो स्टेक रखती हैं टॉप टेन की निफ्टी में, उनके रिजल्ट्स काफी हद तक आपको एंड होते हुए दिखाई देंगे। Coming on to what charts, charts पर चलते हैं। देखिए डेली चार्ट आपके सामने है और फिबोनाची रिट्रेसमेंट मैंने यहां पर लगा रखा है। क्लियरली आप ये चीज देख पा रहे हैं कि इसने ट्वेंटी, सॉरी, थर्टी एट पॉइंट टू परसेंट के लेवल्स को ब्रेक कर दिया है। प्रीवियस वीडियो में नाइन्थ जुलाई की वीडियो में मैंने आपको बताया था सात सौ रुपए तक के टारगेट हो सकते हैं, लेकिन सिक्स नाइंटी फोर पर आप अपनी पोजीशंस को काट सकते हैं, प्रॉफिट बुक कर सकते हैं एक बार के लिए, क्योंकि इसी लेवल के आसपास आकर थोड़ी बहुत प्रॉफिट बुकिंग भी देखने को मिल सकती है। प्रीवियसली भी ये रेजिस्टेंस था, आज इसको डिसाइसिवली इसने ब्रेक कर दिया। आप देखिए प्रीवियसली जो रेजिस्टेंस लेवल है सिक्स नाइंटी एट रुपीस का है, दो बार रहा है इन दो कैंडल्स के ऊपर जहां मैंने एरो लगाए हैं। और आज की हम लोग बात करें तो टॉप हाई जो लेवल रहे हैं वो 703 के रहे हैं एंड आज की जो क्लोजिंग प्राइस है वो एक्चुअली में 700 के आसपास आते हुए दिखाई दी है। तो डिसाइसिवली आज इन लेवल्स को ब्रेक कर दिया है। ये जो पर्पल लाइन आप देख रहे हैं, ये जो लाइन है, ये पूरा सेटअप जो है मैंने उसी दिन का मार्क कर रखा है, वहीं से सेव चला हुआ आ रहा है, मैंने इसमें कोई भी छेड़छाड़ या चेंजेस नहीं करे। तो आप ये चीज देख पा रहे हैं, इस वाली कैंडल के ऊपर हमने वीडियो बनाई थी एंड इस टाइप का पॉजिटिव प्राइस एक्शन यहां पर आपको देखने को मिला है, जिसमें इसने इस रेजिस्टेंस लाइन को ब्रेक कर दिया है। तो क्लियरली इंडिकेशन दे रहा है कि एक पॉजिटिव प्राइस एक्शन यहां पर डेवलप हो चुका है आज की तारीख में, क्योंकि इसने अपने ही स्विंग हाई लेवल्स को ब्रेक कर दिया और अब ये नई ट्रैजेक्टरी में जाने के लिए तैयार है। फाइन। साथ में मैंने आपको यह भी बताया था कि प्रीवियसली जब ये गिरता हुआ आ रहा था then इसने 38.2% के लेवल को तो रिस्पेक्ट दी थी, लेकिन 50%, 61.8% के लेवल को रिस्पेक्ट नहीं दी थी। इसलिए अगर ये सात सौ रुपए के पार निकल जाएगा तो फिर सात सौ सत्रह रुपए कोई बड़ी हर्डल नहीं होगा, सात सौ इकतालीस रुपए कोई बड़ी हर्डल नहीं होगा। इसके लिए जो अगले टारगेट्स होंगे वो 752 के होंगे। ये डॉटेड लाइन जो मैंने उसी दिन से मार्क कर रखी है, तो मेरे हिसाब से अभी भी अगले जो टारगेट्स हैं इसके 752 के होंगे। एक बार यहां तक पहुंचेगा उसके बाद में अगले टारगेट्स आएंगे 817 के। तो अभी भी जो बड़े टारगेट्स हैं वो इंटैक्ट है। फाइन, चलिए आगे मैं लेके चलता हूं। हम लोग बात कर लेते हैं टेक्निकल इंडिकेटर्स के आधार पर। तो हमारे पास में दो टेक्निकल इंडिकेटर्स आ रहे हैं। पहले तो है आरएसआई। आरएसआई ने आज डिसाइसिवली अगर आप देखें 60 के ऊपर की पोजीशंस बना ली हैं। आज के लेवल पर्टिकुलर देखने की कोशिश करें तो 66 के आ रहे हैं, बहुत हैवी लेवल्स हैं। यानी कि 25 जुलाई को अगर इसके रिजल्ट हैं तो और ये 2-3 दिन आपको अच्छे खासे मोमेंटम में देखने को मिल सकता है। यानी कि इस कंडीशन में मैं समझता हूं तकरीबन 25 से 30 रुपए का मूव आपको और किसी भी प्रॉफिट बुकिंग से पहले देखने को मिल सकता है। तो यहां पर एक अच्छा मोमेंटम है, अभी भी आप एक स्टॉप लॉस के साथ में पोजीशंस बना सकते हैं। अगेन मैं आपको बताता हूं, प्रीवियसली उस वीडियो में 640 रुपीज के स्टॉप लॉस मैंने बताए थे, याद होगा आपको। लेकिन अब यहां पर आपको स्टॉप लॉस रिवाइज कर लेने हैं, 690 रुपीज के स्टॉप लॉस अब आपके हो जाएंगे। कोई भी नई फ्रेश पोजीशन बना रहे हैं या आपने आज पोजीशन नहीं एग्जिट करी है, 690 पर पोजीशन स्टॉप लॉस बना के अपनी पोजीशंस को इंटैक्ट रख सकते हैं, याद रखिएगा। Now again we are coming on to OBV, जो इंपॉर्टेंट फैक्टर है। ओबीवी क्या कह रहा है, ये ब्लू लाइन आप देख रहे हैं, यहां पर अगेन एक एडवांस BREAKOUT आ गया है। आप ये देखिए एडवांस BREAKOUT की सिचुएशन है। इस लेवल में मैं एक रेजिस्टेंस लाइन मार्क करता हूं, तो आज के इस मूव ने ऑन बैलेंस वॉल्यूम अगर आप देखें प्रीवियस वॉल्यूम में आज के वॉल्यूम जोड़ लेते हैं क्योंकि दोनों कैंडल ग्रीन है, then आज यहां पर एक BREAKOUT की सिचुएशन देखने को मिल रही है जो क्लियरली बता रही है कि वॉल्यूम्स ये कह रहे हैं कि ये स्टॉक अभी रुकने वाला नहीं है और ऊपर की जर्नी इसके अंदर बची हुई है और हेडरूम है और ये ऊपर की तरफ डेफिनेटली जाएगा। यानी कि इस बार इस वाले स्विंग हाई का प्रीवियस जो मेजर स्विंग हाई था उसको ब्रेक करके डिसाइसिवली ये क्लोज करेगा। तो माइट बी ये डेफिनेटली इस बार 740 की रेंज तक जाता हुआ दिखाई दे और फर्दर 2 से 3 ट्रेडिंग सेशंस में, मेरा ये मानना है। तो क्या अब इस स्टॉक के अंदर पोजीशन बनाई जा सकती है? मेरे हिसाब से अभी भी आपको पोजीशन बनाने में कोई हर्ज नहीं होना चाहिए।
690 का स्टॉप लॉस लगा के नई पोजीशंस क्रिएट कर सकते हैं। टारगेट्स मैंने आपको ऑलरेडी बता दिए हैं। अगर आप वन इस टू टू के हिसाब से चलते हैं देन आप डेफिनेटली इंट्राडे में भी कुछ ना कुछ टारगेट लेके निकल जाएंगे। लेकिन आप थोड़ा सा होल्ड करते हैं देन आप क्या कीजिए, आप यहां पर इसके स्विंग लो लेवल्स जो है एग्जैक्टली यहां पर स्टॉप लॉस लगाइए इन लेवल्स के आसपास। ये आ रहे हैं 660 के, 660 रुपए के स्टॉप लॉस के साथ में आप इन 700 के लेवल्स पर पोजीशन बना सकते हैं। तो आपको जो अगले टारगेट्स है 750 के आसपास के देखने को मिल सकते हैं। तो यहां पर ये भी पोजीशंस काफी ज्यादा पॉजिटिव दिखाई दे रही हैं और इसीलिए मैं आपको ये चीज कह रहा हूं कि देखिए आपको डिफाइन करना बहुत ज्यादा जरूरी है अपने टाइम को। आप किस पर्टिकुलर टाइम के लिए इस स्टॉक में आए थे एंड क्या वो टारगेट अगर अचीव हो गया है या नहीं हुआ है, और अगर अचीव हो गया है तो अपनी पोजीशंस को ब्रेक कीजिए यहां पर, यानी कि प्रॉफिट बुक कीजिए एंड एक दो दिन का और वेट करके थोड़ा बहुत कंसोलिडेशन या फिर नीचे का प्रॉफिट बुकिंग आने दीजिए, फिर इसके अंदर रिवर्स पोजीशंस बनाइएगा, यानी कि वापस से बाय कीजिएगा। लेकिन अभी के लिए मैं समझता हूं कि यहां पर यह स्टॉक काफी ज्यादा पॉइज्ड है ऊपर की तरफ जाने में, क्योंकि मुझे ऑन बैलेंस वॉल्यूम पर आरएसआई से ज्यादा विश्वास है। ये मैक्सिमम टाइम सही होता है, बहुत कम चांसेस ऐसे होते हैं जब ये फॉल्स सिग्नल दे। हालांकि फॉल्स सिग्नल ये दे सकता है क्योंकि ये थोड़ा सा एक लीडिंग इंडिकेटर है, पहले इंडिकेट कर देता है, ये एमएसीडी की तरह लैगिंग इंडिकेटर नहीं है। बट फिर भी जिस तरीके की पोजीशंस हैं एंड जो फैक्टर्स अभी हमारे सामने की रिजल्ट आने वाले हैं, आए नहीं है, तो उसको देखते हुए मुझे लगता है टारगेट डेफिनेटली अचीव हो सकते हैं। आई होप सारे पॉइंट्स आपको समझ में आएंगे। ज्यादा यहाँ पर टेक्निकल डिस्कशन करने से कोई फायदा नहीं है क्योंकि ट्रेंड लाइन के हिसाब से ऑल सेटअप यहाँ पर पॉजिटिव दिखाई दे रहा है। इस तरीके से आप ट्रेड ले सकते हैं। फिलहाल इस वीडियो में इतना ही। वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज लाइक और शेयर जरूर कीजिएगा। आप मुझे फॉलो कर सकते हैं ट्विटर पर एंड इंस्टाग्राम पर भी, वहां पर मेरा ट्विटर हैंडल है at the rate Wit Above Par, Instagram handle है Wit Above Par. और इससे ठीक पहले मैं निफ्टी की वीडियो डाल चुका हूं, डिटेल्ड एनालिसिस मैंने वहां पर किए किस तरीके से यूएस मार्केट इस वक्त काम कर रहे हैं, वो वीडियो भी जाकर आप जरूर चेक कर सकते हैं चैनल के ऊपर। मिलता हूं बहुत जल्द आपसे अगले वीडियो में। Till then thank you, bye.